हम लोग जब बिहार की राजनीति की बात करते हैं तो मुझे लगता है कि lalu prasad yadav को आप सभी लोग जानते हैं और जो आरजेडी है इसके वो मुखिया हैं और इसके संस्थापक भी हैं। लेकिन इसके बाद आप लोग दूसरा नाम भी सुनते होंगे जगदा बाबू का, और आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने जगदा बाबू की फोटो भी देख रहे होंगे। और कभी-कभी तो देखिए मुझे लगता है ऐसा कि lalu prasad yadav के बाद आरजेडी में किसी का स्थान है तो वो जगदा बाबू का है। ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप देखिए कि लालू के इतने खास हैं, जब भी लालू यादव पर परिवार पर जो भी मुसीबत आई हुई है, कभी भी कोई भी समस्या आई हुई है, तो जगदा बाबू हमेशा उनके साथ खड़े रहे हैं। आप देखेंगे कि इन, इनका बेटा एक बार बीजेपी की तरफ से चुनाव लड़ गया और आप देखेंगे कि इन्होंने प्रचार उसके खिलाफ प्रचार किया अपने बेटे के खिलाफ और अपने बेटे को चुनाव हरवा दिया। और इसलिए भी आप देखिए कि लालू के भरोसेदार और बढ़ जाते हैं। और जब आप देखिए चारा घोटाला के कारण लालू के सामने समस्याएं आई, उस समय भी सबसे आगे जगदानंद बाबू या जगदा बाबू सामने खड़े हुए थे। अभी आप देख रहे होंगे कि tej pratap yadav जो लालू यादव के बड़े पुत्र हैं, उनके बीच और जगदा बाबू के बीच तनातनी चली आती है। लेकिन आपने देखा होगा कि lalu prasad yadav और tejashwi yadav, जो कि आप सभी को मालूम है कि लालू प्रसाद के छोटे बेटे हैं tejashwi yadav, वो हमेशा जगदा बाबू का सपोर्ट करते हैं। और इसी का नतीजा है कि tej pratap yadav एकदम अकेले पड़ चुके हैं और आप देख रहे हैं कि उनका एक तरह से पार्टी में कोई ज़्यादा बड़ा कद नहीं रहा है। और आप सभी जानते हैं कि अब बागडोर आरजेडी की tejashwi yadav के हाथ में आ चुकी है। और तो आज हम लोग जगदा बाबू के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, इन्होंने अपने बेटे को किस तरह से चुनाव हरा, हराया था उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और भी इनके बारे में जानने के लिए बहुत सारी जानकारी है, तो मुझे लगता है कि इनके बारे में आपको जानना चाहिए। इस तरह के नेता कम ही आपको देखने को मिलेंगे जो अपने देखिए भरोसे के लिए अपने बेटे तक का साथ नहीं देते हैं। वरना आप सोचिए पुत्र मोह में तो कितने राजनेताओं ने अपना एक तरह से परिवार, घर परिवार बर्बाद कर दिया। बिहार की बात करें तो बिहार की राज, बिहार की राजधानी पटना है और बिहार से लगे हुए राज्य देखें तो उत्तर प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया। और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। किससे? नेपाल से लगती है। और बिहार में आप देखेंगे विधानसभा में आपको सीटें देखने को मिलेंगी 243 विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में आपको 40 सीटें देखने को मिलेंगी। और इन पिक्चर्स से आप लोगों को और कद मालूम चल जाएगा जगदा बाबू का। देखिए lalu prasad yadav हैं और जगदा बाबू हैं। फिर आप देखेंगे ये lalu prasad yadav, rabri devi, आप सभी जानते हैं lalu prasad yadav की पत्नी है, ये भी आप देखेंगे बिहार की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, lalu prasad yadav और जगदा बाबू। फिर आप देखेंगे कि यहाँ देखिए tejashwi yadav, tej pratap yadav और जगदा बाबू। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ आप देख लीजिए इन दोनों में tej pratap yadav और जगदा बाबू के बीच काफ़ी तनातनी चली आती है। और यहाँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा जगदा बाबू का कद, tejashwi yadav पीछे खड़े हुए हैं, जगदा बाबू आगे खड़े हुए हैं। एक कद्दावर नेता है, इसमें कोई दोहराए नहीं होनी चाहिए। यहाँ भी आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा tejashwi yadav और जगदा बाबू। एक बात और, मुझे लगता है कि tej pratap yadav के जो सपोर्टर होंगे उन्हें ये बात सुनकर शायद हो सकता है कि बुरा लग सकता है, लेकिन ये हकीकत है। देखिए अभी अगर tej pratap yadav अगर पार्टी को तोड़ना चाहें तो कोई भी मेंबर, विधान विधायक छोड़िए आप लोग, एमएलसी का सदस्य भी उनके साथ जाने के लिए तैयार नहीं होगा, क्योंकि बिहार की राजनीति हो या बिहार के बाहर देखिए राजनीति की बात कर लीजिए, सभी जनता और सभी राजनेता जो भी हैं वो tejashwi yadav को lalu prasad yadav का राजनीतिक उत्तराधिकारी मान चुके हैं, वो भले ही छोटे बेटे हों, और बिहार की जनता भी उन्हें अपना नेता मान चुकी है। और इस बात को मुझे लगता है कि लालू ने साफ कर दिया है कि उन, उनका उत्तराधिकारी tejashwi yadav है। तो tej pratap yadav के पास अब कोई ऑप्शन नहीं है और वो जुड़े रहें tejashwi yadav से तो ही मुझे लगता है कि फ़ायदा भी है। और जगदा बाबू के बारे में अगर बात करें तो इनका जन्म पंद्रह का पंद्रह जुलाई 1945 में होता है, जिस समय हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन था, यानी कि आज़ादी के पहले इनका जन्म हो चुका था। एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं और वह लेफ्टिनेंट रामरुचि सिंह के पुत्र हैं और उन्होंने 1973 में वाराणसी के हरीश चंद कॉलेज से एलएलबी की हुई है, कानून की पढ़ाई भी की हुई है। वह भारतीय संसद के सदस्य भी रह चुके हैं। राजद की ओर से पंद्रहवीं लोकसभा के में बक्सर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते रहे हैं। और लोकसभा सदस्य बनने के लिए आप सभी जानते हैं कि आपकी उम्र पच्चीस साल होनी चाहिए कम से कम। और जो लोकसभा सदस्य का चुनाव होता है ना, ये डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो मतदान मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। और वो रामगढ़ निर्वाचन क्षेत्र से राजद के छह बार विधायक भी रह चुके हैं, यानी कि राष्ट्रीय जनता दल की ओर से। और आप सभी को मालूम होगा कि विधायक बनने के लिए 25 साल आपकी कम से कम उम्र होनी चाहिए। इसका चुनाव भी डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। वह बिहार के राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं।
और लालू प्रसाद के बाद इसीलिए तो कहते हैं कि जगदानंद दूसरे स्थान पर हैं। जगदानंद सिंह राष्ट्रीय जनता दल की स्थापना के बाद से लालू प्रसाद यादव से के साथ जुड़े रहे। वह राजनेता समाजवादी वर्ग और बिहार स्थित राजनीतिक दल राजद के संस्थापक सदस्य हैं। और आप सभी जानते हैं कि जो जेपी आंदोलन हुआ था, जेपी नारायण साहब का, इंदिरा गांधी के समय की बात करें, उसी से निकले हुए सभी नेता हैं। फिर चाहे आप तेजस्वी यादव किसे, माफ करिए तेजस्वी नहीं, तेज तेजस्वी यादव के पिता लालू प्रसाद यादव या जगदानंद हो, या फिर आप देखिए सुशील मोदी हो या नीतीश कुमार हो, ये सभी उसी आंदोलन से निकले हुए नेता हैं। लालू प्रसाद यादव के सभी मंत्रिमंडलों में मंत्री बने रहे हैं जगना जगदानंद बाबू। 2009 में बक्सर निर्वाचन क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के साथ के लाल मुनि चौबे को इन्होंने सफलतापूर्वक हराया था। हालांकि 2014 और 2019 में जगदानंद सिंह को उसी निर्वाचन क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों से हार का सामना करना पड़ा है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 2014 के लोकसभा चुनाव की बात कर लीजिए या 2019 के लोकसभा चुनाव की बात कर लीजिए, बड़े-बड़े धुरंधर मोदी प्रधानमंत्री जो हैं इनकी हवा के कारण हार गए थे चुनाव, तो इन्हें भी हार का सामना करना पड़ा। चारा घोटाले के सिलसिले में लालू प्रसाद की गिरफ्तारी के बाद राजद के एक वफादार वफादार सदस्य और अन्य नेता रघुवंश प्रसाद सिंह की तरह लालू प्रसाद के करीबी के साथी के रूप में इनकी बात होती है। वह मुख्यमंत्री पद के लिए rabri devi की उम्मीदवारी उम्मीदवारी का समर्थन करने वाले में से थे। आप देखिए कि अगर कोई और होता तो यहाँ सपने देखने लगता कि लालू प्रसाद के बाद खुद मुख्यमंत्री बन जाए, लेकिन आप देखिए कि लालू प्रसाद यादव की बीवी को, पत्नी को ये मुख्यमंत्री बनाते हैं। और फिर आप देखेंगे कि नवंबर 2019 में राजद ने जगदानंद सिंह को अपना बिहार प्रदेश का अध्यक्ष भी नियुक्त किया था। 2009 के लोकसभा चुनाव में आरजेडी ने कैमूर की रामगढ़ सीट से छह बार विधायक रहे जगदानंद सिंह को बक्सर से उम्मीदवार बनाया दिया। लालू के खास रहे जगदानंद सिंह चुनाव जीत गए और रामगढ़ की सीट खाली हो गई। 2009 में उपचुनाव घोषित हुआ और पार्टी चाहती थी कि जगदानंद के बेटे सुधाकर सिंह को यहां से टिकट दिया जाए, लेकिन कर्पूरी ठाकुर और जेपी को आदर्श मानने वाले जगदानंद सिंह का कहना था कि इससे वंशवाद को बढ़ावा मिलेगा। और आप कह सकते हैं कि ये पहले व्यक्ति हैं जो परिवारवाद का विरोध करते हैं और आप देखिए कि सबसे पहले इन्होंने अपने घर से ही शुरू किया। आम कार्यकर्ता निराश होंगे। उधर राजनीतिक महत्वाकांक्षा वाले सुधाकर सिंह यानी कि इनके पुत्र चाहते थे कि उन्हें टिकट मिले, लेकिन जगदानंद सिंह ने अंबिका यादव को टिकट दिलवा दिया और ठाकुर बहुल सीट पर उन्हें विजय दिलवा दी। और आप देखेंगे मंत्री रहते हुए इनके इलाके में किए गए काम के लिए जगदानंद को आज भी लोग याद करते हैं।
क्या करते हैं, याद करते हैं। पिता पुत्र में कहते हैं कि इस कारण इन्होंने अपने बेटे के खिलाफ आप देखिए प्रचार किया और सालों तक ये दोनों के बीच बोलचाल बंद रहा है। और अभी आपने देखा होगा कि इनके एक बेटे ने जेडीयू ज्वाइन किया हुआ है। तो मुझे नहीं लगता है, देखिए मेरा मानना है कि ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि इससे पहले भी आप देखिए इनका खास बेटा, और आप कहिए ये भी खास है, लेकिन आप सोचिए कि उस समय इन्होंने हाथ पीछे खींच लिया था। तो अब तो मुझे लगता है कि कोई इनके इस बेटे को तो कोई जानता भी ना होगा, नाम भी नहीं सुना होगा अधिकतर लोगों ने। इसके बाद 2010 की विधानसभा चुनाव की घोषणा हुई। सुधाकर सिंह चाहते थे कि इस बार उन्हें टिकट मिल जाए और पार्टी को कोई दिक्कत नहीं थी, आरजेडी को कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन कहते हैं कि जगदानंद सिंह की सहमति नहीं मिली। सुधाकर को लगता था कि पिता पिघल जाएंगे और उन्होंने निर्दलीय पर्चा भर दिया और मौके की तलाश में बैठी बीजेपी ने उन्हें टिकट दे दिया सुधाकर को। पार्टी लालू के गढ़ को किसी भी तरह ध्वस्त करना चाहती थी भारतीय जनता पार्टी। जगदानंद सिंह के लिए विकट स्थिति पैदा हो गई और जानकार बताते हैं कि लालू को जगदानंद पर भरोसा था। वह कहते रहे कि जगदा बाबू जो करेंगे पार्टी के हित में करेंगे। दूसरी ओर लड़ाई कठिन होती जा रही थी। इलाके में लोग यह भी कहने लगे थे कि हो सकता है कि सुधाकर, सुधाकर, सुधाकर सिंह को जगदानंद सिंह का अंदर से समर्थन हासिल हो और इस मिथक को तोड़कर, तोड़ने के लिए जगदानंद सिंह ने रामगढ़ में कैंप कर दिया। उन्होंने आरजेडी प्रत्याशी का प्रचार और बीजेपी को खुलकर विरोध किया। सुधा-, सुधाकर सिंह चुनाव हार गए और बताया जाता है कि इसके बाद पिता पुत्र में बरसों तक बोलचाल बंद रही। बहुत दिनों तक दोनों के रास्ते अलग रहे। और आप देखिए कि अगर सुधाकर सिंह इस समय चुनाव जीत जाते तो ये बात सामने आने लगती और मुझे लगता है कि lalu prasad yadav का भरोसा भी टूट जाता कि मान लिया जाता। देखिए लोग अंदाज़ा तो लगाते रहते हैं और न्यूज़ चैनल्स आप देखते हैं जिस तरह की खबर छापते हैं कि अंदर से इन्होंने सपोर्ट किया हुआ है, इस तरह के आरोप भी लगा दिए जाते हैं जगदा बाबू पर। लेकिन जगदा बाबू ने ऐसा नहीं होने दिया। इसके बाद कहानी ने फिर करवट ली और 2015 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने यहां से अशोक सिंह को मैदान में उतारा। उधर, उधर आप देखेंगे जगदानंद सिंह 2014 का चुनाव बक्सर से हार कर कमजोर पड़ गए थे और बीजेपी यह सीट जीतकर संदेश देना चाहती थी कि लाखों, लालू का आखिरी किला ध्वस्त हो चुका है। आखिरकार आरजेडी उम्मीदवार अंबिका यादव चुनाव हार गए और बीजेपी के अशोक सिंह यहां से भगवा फहरा दिए और यहां से सुधाकर सिंह को एहसास होने लगा कि जिन्होंने, उन्होंने बीजेपी में आकर गलती की थी। यह भी कहा जाता है कि जगदानंद को उन्हें उनके टिकट से, टिकट से इतराज नहीं था, लेकिन वो चाहते थे कि सुधाकर पहले पार्टी के लिए काम करे फिर टिकट का दावा करे। केवल जगदानंद के बेटे की वजह से उन्हें टिकट नहीं दिया जाए। और बताया ऐसा भी जाता है कि सुधाकर सिंह को ना बीजेपी आत्मसात कर पाई ना वह बीजेपी को। 2019 में एमएलसी का चुनाव हुआ तो जिससे में उनके भाई डॉक्टर पुनीत सिंह को आरजेडी ने उम्मीदवार बनाया। सुधाकर सिंह पर आरोप लगा था कि उन्होंने बीजेपी उम्मीदवार की जगह अपने भाई के लिए प्रचार किया। बीजेपी ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया था और उसके बाद आप देखेंगे ये आरजेडी में फिर से आ जाते हैं। और 2020 में जो विधानसभा चुनाव हुए थे ना बिहार में, उसमें आरजेडी ने सुधाकर सिंह को टिकट दिया था और अंठावन हजार तिरासी वोट मिले थे इन्हें और इन्होंने जीत हासिल की थी। तो अभी वर्तमान में आपको बता दूं कि बिहार विधानसभा के सदस्य हैं इनके बेटे सुधाकर सिंह। और एक बात और आपको मालूम होनी चाहिए, देखिए क्या रहता है कि इस तरह के उदाहरण कम ही देखने को मिलते हैं। आप देखिए कि अधिकतर बेटे तो इसलिए चुनाव लड़ जाते हैं और जीत जाते हैं कि अपने बाप की बदौलत, अपने जो भी उनका उत्तराधिकारी की तौर पर देख लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, भले वो उसके लायक हों या ना हो, लेकिन ये अलग ही कुछ मिसाइल एक तरह से आप कह सकते हैं कि लोग, लोगों को इनसे सीखना चाहिए। और मुझे लगता है कि अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमेशा जगदानंद बाबू का, जगदा बाबू का सपोर्ट क्यों करते हैं लालू यादव हों या तेजस्वी यादव हों। और वो हमेशा कहते हैं कि तेजस्वी यादव तो आपने देखा होगा कहते रहते हैं कि जगदा बाबू जो भी करेंगे फैसला करेंगे वही करेंगे। और एक बात और आपने देखी होगी, जगदा बाबू भी कहते रहते हैं कि तेज प्रताप यादव कौन है, वो केवल पार्टी के विधायक हैं, इससे ज़्यादा उनकी कोई हैसियत नहीं है। और मुझे लगता है आगे देखिए आप लोग जो भी होगा सामने आप लोगों को आते रहेगा, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि अब कुछ होने वाला है, क्योंकि आप देखिए जगदा बाबू पर अगर ये हटाते हैं या कुछ भी करते हैं तो आप देखिए आरजेडी की छवि में गिरावट देखने को मिलेगी। और इसीलिए तेजस्वी यादव इस तरह का कोई कदम नहीं उठाएंगे, lalu prasad yadav कोई कदम नहीं उठाएंगे। और lalu prasad yadav एक तरह से आप देखिए स्वतंत्र हो चुके हैं, क्योंकि तेजस्वी के रूप में उन्हें अपना उत्तराधिकारी मिल चुका है और बहुत अच्छी तरह से मिल चुका है। और उसका आपने देखा है कि 2020 के विधानसभा चुनाव में वो दिखा दिया है उन्होंने कि वो असली उत्तराधिकारी हैं, क्योंकि उन्हीं की दम पर आप देखिए हर विधायक चुनाव लड़कर और जीतकर आया है। यहाँ तक कि tej pratap yadav भी उन्हीं की बदौलत आपने देखा है चुनाव जीते हैं। खैर यही कहानी है और मुझे लगता है कि इस तरह के नेताओं के बारे में बात होती रहनी चाहिए। आप भी लोग भी बताइए, किसी और के बारे में बात करनी हो तो करते रहेंगे हम लोग।